हेलो दोस्तों, स्वागत करते हैं आप सभी का आपके अपने YouTube channel Jacpur पे। आज के इस वीडियो में हम लोग Class 10 ka urdu ka objective में सेट 4 करने वाले हैं और ये सभी सेट मेरा खुद से, मेरी मेरी मेहनत मेहनत से बनाया गया है, ठीक है। वैसे आप लोगों को बोलूँगा मैं लाइक करने के लिए वीडियो को तो आप लोग करोगे नहीं, सब्सक्राइब करने भी बोलेंगे तो सब्सक्राइब करोगे नहीं, इसलिए मैं बोलना अब बंद कर देना चाहता हूँ। मैं अब बोलूँगा ही नहीं, क्योंकि भाई जब आप पसंद नहीं करते हो मुझे तो आप ना लाइक करना ना सब्सक्राइब करना, क्या फ़ायदा, ठीक है। बोल बोल कर थक गया लेकिन आप लोगों ने नहीं किया, कोई बात नहीं है। चलिए पढ़ाई पर ध्यान दीजिए, पढ़ लो, पास कर जाओ, वही मेरे लिए बहुत है, ठीक है। चलो देखो यहाँ पे सबसे पहला सवाल है, यहाँ पे बाबाए उर्दू के नाम से किसे जाना जाता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट सवाल है, कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है, तो इसको ध्यान में रखिएगा। बाबाए उर्दू के नाम से मौलवी अब्दुल्ला हक को जाना गया है, ठीक है, याद रखिएगा, कई बार एग्जाम में आया है यह सवाल और काफ़ी लोगों ने इसका आंसर अच्छे से किया है, ठीक है। और कोशिश करेंगे आप लोगों के लिए कि लगातार आप लोगों के लिए वीडियोस दे दें, क्योंकि 18 तारीख से आप लोगों का एग्ज़ाम है और एग्ज़ाम में आप लोगों का अच्छा परफॉर्मेंस हो पाए, आपके दर्द को, आपके तकलीफ़ को हम समझ पाएंगे, क्योंकि आप लोग को तैयारी उतनी बेहतर ढंग से कोई करा नहीं पा रहा है। मेरे प्लेलिस्ट में आप जो है चले जाइएगा, वहाँ पर जो है बहुत सारा वीडियोज़ है, पिछले ईयर्स का भी वीडियोज़ है, इस साल का भी वीडियो है, काफ़ी सारा वीडियो। अगर आप सभी वीडियो को देख लेते हो तो आप लोगों को उर्दू में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, ठीक है। चलते हैं अगले सवाल पे। अगला सवाल है हमारा, गुदड़ी का लाल किसने लिखा है? ये जो गुदड़ी का लाल जो है इसको लिखा किसने है? तो मौलवी अब्दुल्ला हक ने लिखा है, याद रखिएगा। ये भी सवाल इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन नंबर 3 पे आते हैं। क्वेश्चन नंबर 3 में कह रहा है कि गुदड़ी के लाल में किरदार कौन है, ठीक है। तो गुदड़ी के लाल में जो एक गरीब सिपाही का किरदार दिया गया है। गुदड़ी के लाल में क्या कौन सा किरदार दिया गया है? एक गरीब सिपाही का किरदार दिया गया है, ठीक है। अगला सवाल देखिए क्या है, क्वेश्चन नंबर 4 में आते हैं। क्वेश्चन नंबर 4 में कह रहा है आपसे, नूर मोहम्मद के अफसर किस बात से नाराज़ हो जाया करते थे? तो जो नूर मोहम्मद के अफसर थे वो किस बात से नाराज़ हो जाया करते थे? तो साफ गोई के कारण, है ना। साफ गोई का मतलब होता है वो दिल का इतना साफ था ना, मतलब कभी कभी बोलता ना इंसान को कभी कभी ज़्यादा अच्छा बन के भी नहीं रहना चाहिए, किसी इंसान को बुरा लग जाता है, ठीक है। तो साफ गोई के कारण जो है वो बुरा बन जाते थे। अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर 5 आपसे कह रहा है कि खान साहब का अंदाज़ किसे पसंद ना था? तो खान साहब का जो अंदाज़ था वो वहाँ उसके अफसरों को पसंद नहीं था, उनके जो अफसर थे खान साहब के ऊपर वाले अफसर, उनको पसंद नहीं था। अगला सवाल देखो क्या है, क्वेश्चन नंबर 6 में कह रहा है कि कौन अफसर खान साहब पर बहुत मेहरबान थे, यानी कौन से अफसर जो है खान साहब पर बहुत मेहरबान थे? तो कर्नल फ्रंटेन। कौन थे? कर्नल फ्रंटेन जो थे वो खान साहब पर क्या थे? बहुत मेहरबान थे, ठीक है। अगला सवाल देखिए क्या है, खान साहब, आ, खान साहब जो थे जब अस्पताल में थे तो इनकी मदद किसने की? तो कर्नल स्टू रेट स्टुआ रेट रात ने की थी ना, स्टुआ रात ने किया था, ठीक है, याद रखिएगा इसका नाम देख लीजिए। अगला है हमारा क्वेश्चन नंबर 8, खान साहब ने घोड़े में क्या देखा? खान साहब ने घोड़े में ऐब देखा था, ठीक है। खान साहब ने घोड़े में क्या देखा? ऐब देखा था, ठीक है। ऐसा असल में हुआ क्या था, ये जहाँ पे मुलाजमत कर रहे थे खान साहब, मतलब जब इसकी नौकरी वहाँ से छूट गई थी तो वो कहीं गए थे और उनका घोड़े का कारोबार था। जब कोई घोड़ा लेने के लिए आया तो इन, ये क्या कहते कस्टमर को एक घोड़े का ऐब बता दिए थे, जिसके कारण जो है कस्टमर ने घोड़ा नहीं खरीदा और इसके मालिक ने भी इसके काम से निकाल दिया था, ठीक है। तो ये इसकी कहानी थी।
अगला सवाल देखिए क्या है, कह रहा है कि नवाब साहब के यहाँ कौन घोड़ा खरीदने आया था? तो डॉक्टर साहब आए थे। नवाब साहब के यहाँ घोड़ा खरीदने कौन आया था? डॉक्टर साहब आए थे, याद रखिएगा। गुदड़ी के गुदड़ी के क्या माने हैं? गुदड़ी के माने क्या होता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा ये वाला। फ़कीरों का फटा पुराना लिबास, जो फ़कीर होते फ़कीर होते हैं उनका जो फटा पुराना लिबास होता है उसे ही हम लोग क्या बोलते हैं? गुदड़ी, है ना, गुदड़ी के बोलते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा लाल के क्या माने हैं? तो लाल के जो होता है माने होता है वो कीमती पत्थर होता है। लाल का माने क्या होता है? कीमती पत्थर होता है। अगला सवाल देखिए क्या है, नूर खान को गुदड़ी का लाल क्यों कहा जाता है? तो बहुत सारी खूबियों के कारण जो है नूर खान को गुदड़ी का लाल कहता है। बहुत सारी खूबियों के कारण क्या कहते हैं? नूर खान को गुदड़ी का लाल कहता है, याद रखिएगा। आ, उसके बाद है जिलानी बानो का असल वतन कहाँ था? तो जिलानी बानो का जो असल वतन था वो बदायूं यानी कि उत्तर प्रदेश था, ठीक है। बदा बदायूं को ही उत्तर प्रदेश कहा जाता है, तो याद रखिएगा। जिलानी बानो जिलानी बानो आ, का पहला अफसाना क्या था? तो रोशनी के मीनार। रोशनी के मीनार जिलानी बानो का पहला अफसाना है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। अगला सवाल है जिलानी बानो के नॉवलेट है, यानी कौन कौन से नॉवेल उन्होंने लिखा था? तो एक थी आपका जुगनू और सितारे, ये जो इसका फेमस है, और नगमे का सफ़र, है ना, नगमे का सफ़र, ठीक है, जुगनू और सितारे और नगमे का सफ़र। तो उम्मीद करते हैं कि आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा। लाइक के लिए तो बोलेंगे नहीं क्योंकि आप करोगे नहीं, सब्सक्राइब के लिए भी बोलेंगे नहीं क्योंकि आप करोगे नहीं। चलिए कोई बात नहीं है, मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you.